अनटू this last ये चैप्टर का नाम है। Unto this last the roots of honour इसको किसने लिखा है? जॉन रस्किन ने लिखा है। तो ये एस्से है पहला नंबर अनटू this last. तो एस्से के बारे में तो एक बार पढ़ लीजिए, बाकी जो कुछ भी आएगा इसी से रिलेटेड ही रहेगा। तो unto this last is an essay critical of economics, मतलब ये एस्से है, एक तरह से क्रिटिकल एस्से है, और वो भी किसका, मतलब किस पर लिखा गया है, तो इकोनॉमिक्स पर लिखा गया है by John Ruskin, John Ruskin के द्वारा। तो मतलब जैसे अनटू this last एस्से तो है, लेकिन एस्से में कौन सा एस्से है, तो ये क्रिटिकल एस्से है और रिटर्न ऑन इकोनॉमिक्स, जिसको इकोनॉमिक्स पर लिखा गया है। और किसने लिखा है? जॉन रस्किन ने। और ये जो है पहली बार पब्लिश, मतलब इसका जो पहला चैप्टर है वो रूट्स ऑफ ऑनर है, है ना। और ये पहला चैप्टर रूट्स ऑफ ऑनर है और सिलेबस में पहला ही चैप्टर है। ये रूट्स ऑफ ऑनर पब्लिश हुआ था, किस मैगजीन में पब्लिश हुआ था? कॉर्न हिल मैगजीन में पब्लिश हुआ था। मंथली ये जर्नल है, उसमें पब्लिश हुआ था 1860 ईस्वी में, चार आर्टिकल्स में आया था। क्लियर, मतलब पहला पॉइंट क्लियर है। पहला पॉइंट में इतना याद रखो कि अनटू this last एक essay of critical essay of economics है, जॉन रस्किन ने लिखा है। और इसका पहला चैप्टर पब्लिश हुआ, पहला चैप्टर का नाम है रूट्स ऑफ ऑनर। पहला चैप्टर पब्लिश हुआ ग्यारह सौ सत्तर, सॉरी अट्ठारह सौ साठ ईस्वी में। और ये Cornhill journal, Cornhill magazine जो कि चार आर्टिकल्स में था, उसमें ये पब्लिश हुआ। और कॉर्नहिल मैगजीन मंथली जर्नल है। अब दूसरा देखिए इसका जेनरा क्या है, तो इसका जेनरा एस्से है। एस्से में कैसा एस्से है, तो क्रिटिकल एस्से है। ये कब पब्लिश किया गया, तो 1860 ईस्वी में पब्लिश करवाया गया था। इसको लिखा किसने, तो जॉन रस्किन ने लिखा था। अब एस्से जो होता है वो शॉर्ट पीस ऑफ राइटिंग होता है, किसी एक सब्जेक्ट पर या किसी एक टॉपिक पर लिखा जाता है। तो बोल सकते हैं essay is a short piece of writing written on one subject और वन टॉपिक। और अगर देखा जाए अनटू this last सबसे पहले जब अपीयर हुआ था तो ये अ, चार एसेज के सीरीज के रूप में अपीयर हुआ था। मतलब overall unto this unto this last जो है ये सीरीज ऑफ फोर एसेज है, है ना, चार एसेज का सीरीज है। और ये चारों एसेज का सीरीज 1860 ईस्वी में पब्लिश हुआ और कॉर्न हिल मैगजीन में पब्लिश हुआ। और इन चारों एस्से का नाम कौन-कौन है? तो रूट्स ऑफ ऑनर है और वेन्स ऑफ वेल्थ है, एडी और कौन है, क्वी जुडिस के, क्वी जुडिकेटिस टेरम, क्वी जुडिकेटिस टेरम और जो है एडी बेलोकेरम, बेलोरम पार्ट वन और एडी बेलोरम पार्ट टू। ये है इतना, इतना क्लियर है ना इसका पूरा।
हाँ।
हम्म। अब अंटू दिस लास्ट जो है पॉलिटिकल इकोनॉमिक पर लिखा गया है। जैसे ये किस पर बेस्ड है तो पॉलिटिकल इकोनॉमिक पर लिखा गया है। और इस अंटू दिस लास्ट से अभी इंडिया की बात करें तो गांधी जी भी इन्फ्लुएंस हुए थे, है ना। तो अंटू दिस लास्ट किस सब्जेक्ट पर लिखा गया है तो पॉलिटिकल इकोनॉमिक पर लिखा गया, इंग्लैंड के पॉलिटिकल इकोनॉमिक पर बेस्ड है। गांधी जी भी इससे प्रभावित हुए थे। अब रूट्स ऑफ ऑनर में जो कि इसका मतलब पहला चैप्टर है यानी कि फर्स्ट एस्से है, तो रूट्स ऑफ ऑनर में ओवरऑल बताया क्या गया है तो रूट्स ऑफ ऑनर में एक इंसान के बिहेवियर के बारे में बताया गया है कि एक इंसान का बिहेवियर कुछ मतलब ऐसे कंडीशन के अनुसार वो चेंज होती रहती हैं, है ना। जैसे सिचुएशन कंडीशन के अनुसार behaviour of human can be changed, मतलब ये चेंज हो सकती हैं, चेंज होती रहती हैं। और वैसे भी जो सिविलाइज्ड सोसाइटी है वो पांच प्रोफेशन में एग्जिस्ट करती है। हमारी सिविलाइज्ड सोसाइटी फाइव प्रोफेशन में एग्जिस्ट करती है और वो कौन-कौन है, सोल्जर हैं, पास्टर है, फिजिशियन, लायर और मर्चेंट। क्लियर है? The soldier, the pastor, physician, lawyer और मर्चेंट। फिर इसके बाद अगर इंसान की बात करें तो देखो इंसान जो है कुछ नहीं, इंसान एक जैसे हड्डियों का एक पुतला है, हड्डियों का एक खांचा है, है ना। अगर इसमें इंसान के अंदर से सोल को निकाल दिया जाए, आत्मा को निकाल दिया जाए तो human is nothing but only a mere skeleton. Human कुछ नहीं होगा है, केवल एक हड्डियों का ढांचा है। इसलिए इंसान को जो है बिहेव अच्छा रखना चाहिए अपना।
और फिर उसके बाद में ये जो सोशल प्रेशर है, ये सोशल प्रेशर जो समाज का प्रेशर है, ऐसे लोगों के प्रति ये ज़्यादा बेहतर होता है जो डिसऑनेस्ट होते हैं, डिसऑनेस्ट टाइप के लोग होते हैं। इनको कहीं ना कहीं समाज का फियर रहता है। जैसे होता है ना, अ, कई ऐसे लोग होते हैं कि घर का फियर नहीं, किसी का बहुत खास डर उनको नहीं है, लेकिन उनको सोसाइटी का डर रहती है कि सोसाइटी मुझे बाइकाट कर देगी। और रूट्स ऑफ ऑनर में ये भी तो बताया गया है, इसमें तो बताया गया है कि एक मालिक और जो है उनके अंडर में काम करने वाले लोगों के बीच में बिहेवियर किस तरह से होना चाहिए। और ये अनटू this last जो है ये क्रिटिसिज्म पर बेस्ड बुक ही नहीं है, बल्कि एक तरह से ये देखा जाए तो सोशल थ्योरी पर, पॉलिटिकल थ्योरी पर बेस्ड एक जो है सीरीज ऑफ फोर एसेज है, है ना, कलेक्शन ऑफ फोर एसेज है ये चीज़ जो है। अब देखिए अनटू this last जो है इसका जो नेम है, मतलब ये कहाँ से लिया गया है, तो इसका नेम जो है parable of the vineyard in New Testament से लिया गया है। Parable of the vineyard in the New Testament से इसका नेम लिया गया है, जहाँ पर जो क्राइस्ट हैं, क्राइस्ट के अनुसार ये कहते हैं कि मतलब उसी तरीके से जाओ, है ना, जो तरीका सही हो, एक तरह से एक ऑनर रहो, ऑनेस्ट रहो। रस्किन जो है, चूँकि जॉन रस्किन ने इसको लिखा ही है, तो जॉन रस्किन ने अनटू this last एस्से के थ्रू अपने समय के ऐसे लोगों के बारे में बात किया है जो वर्किंग क्लास के लोग थे, यानी कि वर्किंग क्लास के लोगों के बारे में बात किया है। उनके मतलब जैसे जब इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन था तो इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के सिचुएशन में आ, लोगों के हार्श कंडीशन के बारे में बात किया गया है, है ना। हार्श कंडीशन का मतलब जैसे इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के समय जो लोगों के सामने कठिनाइयाँ आती हैं उसके बारे में बात किया गया है। और रूट्स ऑफ ऑनर जो है ये ऑनरेबल मतलब एक तरह से वर्कर्स और सबऑर्डिनेट्स के, सॉरी वर्कर्स और मालिक के बीच में, है ना, वर्कर्स और उनके मालिक के बीच में ये ऑनरेबली डीलिंग करता है। मतलब सिंपल सा रूट्स ऑफ ऑनर में किस पर फोकस होता है, तो dealings with workers and लॉर्ड मालिक के बीच में। और इस एस्से में रस्किन बताते हैं इंग्लैंड की पॉलिटिकल इकोनॉमी से रिलेटेड कुछ बातों को बताते हैं, चूँकि ये अनटू this last ये जो एस्से है या रूट्स ऑफ ऑनर पहला चैप्टर है, ये तो इंग्लैंड की पॉलिटिकल इकोनॉमी पर बेस्ड है ही, उसी को लिखा गया है, है ना। और बात किया जाए इसके अंदर क्या कोई एथिकल वैल्यू है? हाँ, एथिकल वैल्यू है यहाँ पर, जहाँ पर ह्यूमन इमोशंस को जो है मोटिवेटर फैक्टर्स के रूप में दिखाया गया है, है ना। और जो मैकेनिकल रिलेशनशिप होता है मास्टर और सबऑर्डिनेट्स के बीच में, उस चीज़ को भी दिखाया गया है। जैसे मास्टर्स मालिक और सबऑर्डिनेट्स उनके बीच काम करने वाले लोगों के बीच में किस तरह से व्यवहार होना चाहिए, इस चीज़ को दिखाया गया है। और कहीं ना कहीं फाइनली जो है जॉन रस्किन एक जस्टिस बैलेंस को भी रिप्रेजेंट करते हैं, जस्टिस बैलेंस को भी रिप्रेजेंट करते हैं ये। अब फिर रस्किन जो है ये सजेस्ट करते हैं कि जो है ट्रेनिंग स्कूल होना चाहिए। जैसे जो यूथ हैं, यूथ के इस्टेब्लिशमेंट के लिए ट्रेनिंग स्कूल होना चाहिए और ये भी स्कूल एक गवर्नमेंट कास्ट पर होना चाहिए, मतलब सरकार द्वारा होना चाहिए, अंडर गवर्नमेंट डिसिप्लिन के थ्रू होना चाहिए। ऐसे ही स्कूल जो हैं ये यूथ के लिए ट्रेनिंग स्कूल की तरह होना चाहिए, जहाँ पर कई सारी स्किल्स सिखाई जानी चाहिए, है ना। और स्किल्स में भी अगर देखा जाए तो तीन तरह की चीज़ों को ज़रूर सिखाना चाहिए, चाहे कुछ सिखाया जाए या ना सिखाया जाए। एक तो लॉज ऑफ हेल्थ, मतलब हेल्थ के नियम क्या हैं, है ना, इनको सिखाना चाहिए। And exercise adjoining enjoying by them, मतलब एक तो हेल्थ के नियमों को सिखाना चाहिए और जो है उनके द्वारा एक्सरसाइज किया मतलब करवाना चाहिए। और जेंटलनेस और जस्टिस की हैबिट सिखानी चाहिए कि कैसे जेंटलनेस किस तरह जस्टिस रहें, इसकी हैबिट सिखाई जानी चाहिए। और जो है calling by which he is to live, तीसरा ये है calling by which he is to live, मतलब वो रहते कहाँ हैं, उनको रहना कहाँ, मतलब ये सारी चीज़ें उनको बतानी चाहिए कि कैसे रहना है, किसके साथ कैसे व्यवहार करना है। रस्किन ये भी सजेस्ट करते हैं कि सरकार को जो है मैन्युफैक्चर, मतलब इंसानी लाइफ में वही चीज़ जो चीज़ें बहुत ज़्यादा नेसेसरी हों उस चीज़ के लिए मैन्युफैक्चर, उस चीज़ का मैन्युफैक्चर करना चाहिए, है ना। इसे गवर्नमेंट और प्राइवेट जो इंटरप्राइजेज हैं वो आपस में हेल्थ कंपटीशन में रहेंगी और लोगों की भलाई होगी फिर। और वो आगे बताते हैं, जॉन रस्किन आगे कहते हैं कि कोई भी पुरुष हो, कोई भी औरत हो, कोई भी लड़का हो या लड़की हो, हर कोई को जो है हर कोई को सूटेबल वर्क दिया जाना चाहिए, मतलब जो जैसा काम कर सके उसको ऐसा काम करना चाहिए, है ना। इससे हर कोई अपने अपने हिसाब से अपनी जो है जीविकोपार्जन करेगा, ठीक। और इन लोग को जैसे भी वर्क की नीड हो उस तरह से देना चाहिए। और लास्टली जॉन रस्किन जो है recommends a respectable system of social. देखो लास्टली जो है जॉन रस्किन यही रिकमेंड करते हैं कि एक सोसाइटी में जो है ना एक रेस्पेक्टेबल सिस्टम होना चाहिए सपोर्ट के लिए, और वो सपोर्ट चाहे ओल्ड हो चाहे वो डिस्टिंग डेस्टिट्यूट हैं, ओल्ड डेस्टिट्यूट के लिए भी एक सपोर्ट सिस्टम होना चाहिए, है ना। और ऐसे इनको, इन लोगों को एक घर प्रोवाइड कराना चाहिए और जो है कंफर्ट जोन थोड़ा सा प्रोवाइड कराना चाहिए, और इनकी फीलिंग को ऑनरेबली मतलब समझना चाहिए, समझने का प्रयास करना चाहिए। और रस्किन इंग्लिश में, इंग्लिश के लिटरेचर में ये जो अपना एसे लिख कर ये कहते हैं कि हमें ऑनेस्टी में विश्वास, मतलब ईमानदारी में विश्वास करना चाहिए और जो है वर्किंग पावर में विश्वास करना चाहिए कि जैसे क्या कहा गया है, सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। There is no success for, there is no shortcut for success. He feels that it is imperative for English people to recover and practice honesty. मतलब वो कहते हैं कि ऐसे मतलब इंग्लिश पीपल के लिए कहते हैं कि मतलब कोई भी काम करना चाहिए, किसी भी चीज़ की प्रैक्टिस करनी भी चाहिए तो ऑनेस्टली करनी चाहिए, है ना। और इस किताब की जो दूसरी खास बात है वो ये है कि वेल्थ के एक्विजिशन को दिखाना, मतलब इस चीज़ को फोकस करना कि पैसे को किस तरह से मतलब यूज किया जाए, एक मतलब अच्छे तरीके से यूज किया जाए, सोसाइटी के मोरल कंडीशन के ही अंडर चलते किया जाए, जिसे जो है ऑनेस्टली पूर्वक और एक रिस्पॉन्सिबिलिटी लोगों को पता रहे, है ना। फिर इसके बाद में रस्किन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं, रस्किन कहाँ पढ़े लिखे थे, इसकी हायर एजुकेशन क्या कैसे है। तो देखो ये जो हैं 11 साल पहले तो कुछ लैटिन लैंग्वेज सीखे, उसके बाद में 11 साल की उम्र में ग्रीक लैंग्वेज सीखने लगे। 12 साल की उम्र में पहुँचे तो थोड़ा बहुत उनको फ्रेंच आने लगा, थोड़ा ज्योमेट्री भी सीख लिए थे। और 15 साल की एज में इनको जो है पेकहेम के डे स्कूल में भेजा गया। 15 साल के एज में कहाँ भेजा गया इनको? पेकहेम के डे स्कूल में, डे स्कूल में भेजा गया।
अब फिर इसके बाद देखिए, जैसे 16 साल की एज में ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्स ऑक्सफोर्ड से मैट्रिकुल मैट्रिकुलेस मैट्रिकुलेट हुए थे और अठारह सौ सैंतीस ईस्वी की जर्नी में इन्होंने क्या किया, क्राइस्ट चर्च कॉलेज ऑक्सफोर्ड को ज्वाइन किया और फिर इनका इस तरह से आगे चलकर पढ़ता रहा। और इनका थोड़ा ये होप था कि ये जो है इवेंजेलिकल बिशप बन जाएंगे, है ना। फिर रस्किन को जो है पॉलीमैथ ऑफ विक्टोरियन एज कहा जाता है, तो ये इम्पोर्टेंट है। Ruskin was also known as the polymath of Victorian age. Ruskin को विक्टोरियन एज का पॉलीमैथ भी कहा जाता है। क्लियर। फिर यहाँ पर देखिए अब अगला जो है आपका culture and anarchy sweetness and light, ये एक चैप्टर है, इसको मैथ्यू आर्नोल्ड ने लिखा था, है ना। वैसे बात करें तो ये क्रिटिकल एस्से है, नाइनटीन्थ सेंचुरी पर लिखा गया था इंग्लिश में। अब ये कल्चर एंड एनार्की जो है मैथ्यू आर्नोल्ड की एक क्रिटिसिज्म वर्क है, इसको पब्लिश हुआ किया गया था अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में। कल्चर एंड एनार्की कब पब्लिश किया गया? तो अट्ठारह सौ उनहत्तर ईस्वी में पब्लिश किया गया था इसको। और आर्नोल्ड इसमें जो है कल्चर की बात करते हैं और कल्चर को स्टडी ऑफ परफेक्शन बताते हैं, है ना। एनआरची के साथ में एनार्की का मतलब होता है मिसबिहेव होता है, ठीक है, ये चीज़ होता है। और दूसरा नंबर अगर बात करें, ये जो कल्चर एंड एनार्की का जो पहला सेक्शन है, है ना, इसका पूरा नाम ये है कि culture and anarchy an essay in political and social social criticism, मतलब एक एस्से है जो कि पॉलिटिकल और सोशल क्रिटिसिज्म में लिखा, उस पर लिखा गया है। Where sweetness and light stands for beauty and intelligence, जहाँ स्वीटनेस एंड लाइट का मतलब होता है ब्यूटी एंड इंटेलिजेंस होता है। स्वीटनेस एंड लाइट का मतलब होता है ब्यूटी, ब्यूटी एंड इंटेलिजेंस। और देखो एक एक्सीलेंट कल्चर का, एक बढ़िया कल्चर का जो है, बढ़िया कल्चर के लिए दो इम्पॉर्टेंट की एलिमेंट्स होते हैं। एक तो जो है, अ, पहला है, दो इम्पॉर्टेंट की एलिमेंट्स होते हैं, एक तो स्वीटनेस और दूसरा लाइट है। कैसे होता है भाई आगे देखते हैं। और कल्चर जो हमेशा फ्लक्स होता है और एडेप्टेबल होता है, है ना। और ये कल्चर एनार्की, ये जो एस्से है, ये सिक्स सेक्शन में डिवाइड है और साथ में इसका एक इंट्रोडक्शन है, है ना, प्लस कंक्लूजन भी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कल्चर और एनार्की जो सिक्स सेक्शन में डिवाइड है, एक इंट्रोडक्शन और एक कंक्लूजन है। उस सिक्स सेक्शन का नाम है स्वीटनेस एंड लाइट है, doing as one likes, barbarian Philistines populace. Sweetness and light, doing as one likes, दूसरा है डूइंग एज वन लाइट्स और वन लाइक्स, तीसरा बारबेरियंस फिलिस्टीन्स पॉपुलेस है, और चौथा है हर हिब्रेन हिब्रेइज्म एंड हेलेनिज्म, और पांचवा है पोरो उनम इस्ट नेसेसेरियम, और छठा है our liberal practitioners. अच्छा, कल्चर मीन्स मतलब होता है society, way of life, customs और ट्रेडिशन। और एनार्की का मतलब होता है अनरेस्ट, लॉलेसनेस, डिस्कवर और चेओस। अब जैसे कल्चर एंड एनार्की है तो कल्चर का मतलब होता है society, way of life, custom and tradition, और एनार्की का मतलब होता है unrest, lawlessness, discover and chaos. ऐसे लोग जो कि कल्चर में रहते हैं वो जीवन को अच्छे से समझ सकते हैं, है ना। लेकिन जो एनार्की को फॉलो कर सकते हैं वो केवल दूसरे से लड़ेंगे। मतलब कल्चर एनार्की में इतना अंतर है कि जो लोग कल्चर में रहेंगे वो लाइफ को अच्छे से सरवाइव कर सकते हैं, लेकिन ऐसे लोग जो कि एनार्की को फॉलो करते हैं वो बस केवल एक दूसरे से फाइट ही करेंगे। और ये कल्चर एंड एनार्की जो है विक्टोरियन एज में लिखा गया था, है ना। अब जहाँ पर स्वीटनेस का मतलब होता है ब्यूटी और लाइट का मतलब होता है इंटेलिजेंस। अच्छा, ये जो कल्चर होता है ये लाइफ का एक ऐसा तरीका होता है जहाँ पर ग्रुप ऑफ पीपल के बिहेवियर, बिलीफ्स, वैल्यूज और जो है सिंबल्स पर फोकस किया जाता है, जिसको एक तरह से एक्सेप्टेंस होता है, जिसको जो है एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक, बिना उसके बारे में सोचे हुए। चूँकि कल्चर पॉजिटिव सेंस में होता है ना, और कल्चर जो है एक सिंबॉलिक कम्बिने कम्युनिकेशन होता है। जैसे कल्चर से एक व्यक्ति का व्यक्ति की पर्सनालिटी का आइडिया लगाया जा सकता है। और जो एनार्किस्ट कल्चरल होता है, ये जो होता है एनार्किस्ट का मतलब ऐसे लोग जो कि एनार्की में विश्वास रखते हैं, है ना। एनार्की को हम सुपर विलन कह सकते हैं, ठीक, जो कि अमेरिकन कॉमिक बुक्स में अपीयर होता है कि एनार्की जो है एक सुपर विलन है।
देखिए, अगर एक लाइन में कहा जाए तो एनार्की का मतलब होता है हैविंग नो रूल्स। मतलब एनार्की वहाँ रहती है जहाँ पर कोई नियम कायदा नहीं है, वहाँ एनार्की सिस्टम है, ठीक है। और कल्चर की बात करें तो कल्चर को हम डिफाइन कर सकते हैं कि as all ways of life including arts, beliefs and institution of a population that are passed down from generation to generation. मतलब कल्चर वो होता है जो कि art, beliefs, institution of population को इंक्लूड करके रखता है, लाइफ को जीने का तरीका होता है, और ये जो है जनरेशन टू जनरेशन पास होता रहता है, चलता रहता है, है ना। फाइनल ऐसा एनालिसिस में ये कहा जा सकता है कि culture is the study of perfection. Culture जो एक परफेक्शन की स्टडी होती है, एक वेल रेगुलेटेड माइंड के दो डोमिनेंट पहलू होते हैं जिसमें वो काम करते हैं, है ना। एक तो है scientific passion for pure knowledge, ठीक, scientific passion for pure knowledge, और दूसरा है the moral and social passion for doing good deed. ये चीज़ आपका है, क्लियर। अब यहाँ पर देखिए एक चैप्टर है मॉडर्न गैलेंट्री, जिसको लिखा है चार्ल्स लैम्ब ने। तो चार्ल्स लैम्ब का जन्म होता है 1775 ईस्वी में, क्राउन ऑफिस में जन्म हुआ था 1775 में क्राउन ऑफिस में। और चार्ल्स लैम्ब जो हैं, इनके पिता का नाम जॉन लैम्ब था, जो कि एक क्लर्क थे, है ना। और चार्ल्स लैम्ब जो हैं अपनी बड़ी फैमिली की यंगेस्ट चाइल्ड थे। चार्ल्स लैम्ब की मम्मा का नाम था एलिजाबेथ फील्ड और इनके पापा का नाम था जॉन लैम्ब। लैम्ब जो हैं अपनी एजुकेशन, लैम्ब को अपनी एजुकेशन क्राइस्ट हॉस्पिटल कॉलेज से मिली और क्राइस्ट हॉस्पिटल कॉलेज को ब्लू कोट स्कूल भी कहते हैं, है ना। लैम्ब ने अपनी एजुकेशन कहाँ से पाई? तो क्राइस्ट हॉस्पिटल कॉलेज से पाई और इस क्राइस्ट हॉस्पिटल कॉलेज को ब्लू कोट स्कूल भी कहते हैं। सत्रह सौ बयासी से सत्रह सौ पचासी तक ये पढ़े और सत्रह सौ नवासी में इन्होंने स्कूल छोड़ा और उसके बाद में ये लंदन में जॉब करने लगे और वो भी कहाँ पर? लंदन के मर्चेंट हाउस में जॉब करना शुरू कर दिए। ये जो लैम्ब का एस्से है मॉडर्न गैलेंट्री है, ये लंदन मैगजीन में पब्लिश हुआ था 1822 ईस्वी में, याद रखना। आ, मतलब मॉडर्न गैलेंट्री जो है कब पब्लिश हुआ? 1822 ईस्वी में। किस मैगजीन में पब्लिश हुआ? तो ये लंदन मैगजीन में पब्लिश हुआ था। इस एस्से में लैम्ब ने जो है मेन के बिहेवियर के बारे में बात किया है कि किस तरह का मेन का बिहेवियर वुमेन के साथ होता है। एक अगर मॉडर्न सोसाइटी में बात किया जाए तो जनरली मेन का बिहेवियर वुमेन के बिहेवियर के साथ में बताया गया, एक तरह से कंपैरिजन भी किया गया है इसमें।
अब नेक्स्ट देखो, Charles Lamb as an essayist, ये क्वेश्चन बनता है, तो याद रखना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, तो इसको ज़रूर पढ़ लीजिए। Charles Lamb as an essayist, Lamb जो हैं, Lamb is the most loving and lovable of all English essayist, he is regarded as a prince among essayist. Charles Lamb जो हैं बहुत ही ज़्यादा लविंग और लवेबल जो हैं ये राइटर हैं, या लविंग और लवेबल जो हैं, एक मिनट भाई ये सब प्रचार आ जाता है पता नहीं कहाँ से। चार्ल्स लैम्ब जो हैं लविंग और लवेबल जो हैं, जितने भी एसेइस्ट हैं उन सब में सबसे ज़्यादा ये लविंग लवेबल हैं, इसीलिए तो इनको प्रिंस ऑफ ऑल एसेइस्ट माना जाता है। और इनका जो है एसेज का जो रियल चार्म होता है वो दो फैक्टर में छिपा होता है। इनके एसेज का रियल चार्म दो फैक्टर में छिपा होता है, एक तो इनका ऑटोबायोग्राफिकल स्टाइल और दूसरा जो है एक परफेक्ट ब्लेंडिंग, मतलब ह्यूमर और पैथोज का इन्होंने परफेक्ट ब्लेंडिंग, मतलब इनकी स्टाइल का नाम है ऑटोबायोग्राफिकल और दूसरा है कि एक आ perfect blending of humour and pathos. Humour and pathos जो हैं लैम्ब ने यूज किया है, जबकि जोसेफ एडिसन ने केवल ह्यूमर का ज़्यादा यूज किया था। यहाँ पर इन दोनों का उनकी वर्क में, मतलब लैम्ब की वर्क में जितनी भी लैम्ब के एसेज वगैरह हैं इन सब में ह्यूमर और पैथोज का बाकायदा अच्छा खासा मिंगलिंग पाया जाता है, है ना, मिक्सअप पाया जाता है जो है। और लॉफर जो है वो टेयर्स के द्वारा क्विकली फॉलोड किया जाता है, है ना। मतलब इसको ऐसे समझो कि दो चीज़ होती है, एक तो जैसे ह्यूमर जो है, सॉरी हाँ सही तो है, ह्यूमर कहीं ना कहीं एक कॉमिक रिलीफ देता है और जो है पैथोज जो है पैथेटिक साइड होता है। मतलब ह्यूमर जो है कॉमिक रिलीफ देता है और पैथोज पैथेटिक साइड की बात करता है। और लैम्ब के नेचर में कहीं ना कहीं मॉरबिलिटी रहती है, है ना, और ये चीज़ों को मेलांकली एस्पेक्ट्स के बारे में बात भी करते हैं। लैम्ब की जो भी एस्से होती हैं उन सारे एस्से को ऑटोबायोग्राफिकल स्टाइल में लिखते हैं और लैम्ब के एस्से में कहीं ना कहीं इनके पर्सनल लाइफ के बैकग्राउंड की बातें इंक्लूड होती हैं, है ना। लैम्ब जैसा कि ये है ना, कहा जाता है कि लैम्ब एक फोर्स्ड बैचलर थे, मतलब इनके, इनकी एक सिस्टर थी तो इनकी सिस्टर की इंसैनिटी जो है इनको मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा, मतलब अपनी सिस्टर की इंसैनिटी की वजह से इन्होंने मैरिड लाइफ का बहुत ज़्यादा जॉय नहीं कर पाया। लैम्ब जो है एक सैटायर, सैटायरिकल स्टाइल का यूज करते हुए अपने दुख दर्द को एक्सप्रेस करते हैं, है ना, अ, कि मैरिड लाइफ के इनपरफेक्शन, मतलब मैरिड लाइफ का ये इंजॉय नहीं कर पाए थे, कुछ ऐसा है, ठीक। और इसके बाद में क्या होता है, इन्होंने एस्से भी लिखा था ऐसे a bachelor complaint of the behaviour of married people, ये एस्से लिखा था। और एक अनमैरिड मैन के रूप में लैम्ब की बात किया जाए तो लैम्ब को जो है मतलब लैम्ब बताते हैं, लैम्ब के हिसाब से जो है आ, क्या होना चाहिए कि मैरिड पीपल ये समझते हैं कि वो दुनिया के सबसे अच्छे इंसान हैं, वो अनमैरिड पीपल को बेवकूफ़ समझते हैं, वो ऐसा मानते हैं कि उनको जो है इसके बारे में पता ही नहीं है, मतलब इसके बारे में ना पता होने का मतलब क्या, मैरिड लाइफ के प्लेजर के बारे में मालूम ही नहीं है, है ना। अब इनका जो एस्से है मॉडर्न गैलेंट्री, तो मॉडर्न गैलेंट्री में ये वही जैसे फीमेल के बारे में बात किया गया है कि पहले जो है फीमेल के साथ में अजीब तरह से सलूक किया जाता था, उनको टॉर्चर किया जाता था, व्हिप किया जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। और मॉडर्न गैलेंट्री में इन्होंने कहीं ना कहीं एक एप्पल वीमेन का एग्जाम्पल दिया है, ठीक, और एक पॉजिटिव सेंस में जोसेफ पेस नाम के करेक्टर का यूज किया है, जो कि बहुत बड़ा गैलेंट था या उसको गैलेंट बहुत ज़्यादा ये बताते हैं। और इनकी जो भी एसेज होती थी वो सारी की सारी एसेज जो हैं एक स्ट्रॉन्ग इमोशंस और हाई इमेजिनेशंस के साथ में होती थी। हम मॉडर्न गैलेंट्री के बारे में देख सकते हैं। गैलेंट्री का मतलब होता है स्पेशल रेस्पेक्ट और show a chivalrous attention to women, मतलब वीमेन के प्रति एक स्पेशल रेस्पेक्ट रखना, है ना। और चार्ल्स लैम्ब जो है मॉडर्न गैलेंट्री को इसी थीम पर रखते हैं कि नाइनटीन्थ सेंचुरी इंग्लैंड में किस तरह का गैलेंट भावना थी, मतलब मैन जो है, मैन जो है वीमेन को किस तरह से देखते थे, है ना। लैम्ब का मतलब ये है कि एक तरह से जो है वीमेन के प्रति कोर्टियस रेस्पेक्ट को शो करना, है ना। और जो है एक मिनट, हाँ, कोर्टियस रेस्पेक्ट को शो करना, और ख़ासकर ऐसे जो कि मतलब एज, मतलब ये चीज़ बिना देखे हुए एज, ब्यूटी, क्लास या जो है कनेक्शन। जैसे क्या होता है, आज भी ऐसा होता है कि लोग ऐसी वीमेन का बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते हैं, ऐसे वीमेन के प्रति बहुत ज़्यादा गैलेंट की भावना रखते हैं जो सुंदर है, है ना, और सिमिलर एज की है। तो इनका मतलब है कि जैसे जोसेफ पेस ने यूज किया था कि वो गैलेंट की भावना रखते थे बिना एज, ब्यूटीनेस, इन सबको देखे हुए, है ना।
और फाइनली जो है it needs to mention that Lamb also present his view that it is also the women's responsible. Finally वो कहते हैं कि ऐसा नहीं है कि सारा मतलब वीमेन की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि अपने रिस्पेक्ट के लिए वो एक तरह से सेल्फ अवेयर रहें, ठीक है। अब देखिए एक पोयम है 3rd paper के सिलेबस में, उसका नाम है ode to the west wind. तो इसको पीबी शैली ने लिखा था। तो ode to the west wind को पीबी शैली, पर्सी बी शैली ने लिखा था, 1819 में लिखा और ये 1820 ईस्वी में पब्लिश हुआ था, है ना। और इसको जो है एक जंगल में लिखा था जो कि फ्लोरेंस के ही पास में है, ठीक। और देखो उस समय जब इन्होंने वेस्ट विंड लिखा तब जो है वेस्ट विंड बहुत तेज चल रही थी और शाम के समय वो बादलों को इकट्ठा कर रही थी, बादलों को अपने साथ उड़ा ले जा रही थी, एक बहुत ज़्यादा वायलेंट टेम्पेस्ट कर रही थी। वायलेंट टेम्पेस्ट मतलब हेल और रेन का वायलेंट टेम्पेस्ट मतलब एक घोरदार तूफानी, तूफानी हवा के रूप में बह रही थी ये जो है, है ना। और इसको पब्लिश हुआ 1820 में, पोस्टमसली पब्लिश किया गया था इसको। पोस्टमसली का मतलब होता है मरने के बाद पब्लिश किया गया था। और ode to the west wind ये 5 स्टेंजा से बना हुआ है, मतलब इसमें 5 स्टेंजा हैं, एक स्टेंजा में 14 लाइन है, है ना। और इसमें एक स्टेंजा में 14 लाइन है और 5 स्टेंजा है। और इसमें अगर देखें तो, अ, चौदह पंचे सत्तर, यानी कि ओवरऑल कितनी लाइन है, 70 लाइन है, 70 लाइन है। और फिर इसमें देखो 3 लाइन के ग्रुप को टर्जा रीमा कहते हैं, तो 4 टर्जा रीमा है और एक कपलेट है, ठीक। इसकी समरी की बात करें तो इसमें, अ, इन्होंने बताया है, किसने बताया है, ये पीबी शैली ने ओड, पीबी शैली ने वेस्ट विंड को परसोनिफाइज किया है। वेस्ट विंड को इस तरह से बताया गया है कि एक फोर्स के रूप में है जो जब चलती है ना तो ट्रीज के पत्तों को एकदम, अ, जो है झाड़ू लगाते हुए, स्वीप करते हुए चलती है, एक डिस्ट्रॉयर की तरह। मतलब ये वेस्ट विंड को एक डिस्ट्रॉयर के रूप में परसोनिफाइज किया है, है ना। और ये कहा है कि ये जब चलती है तो अपने साथ में ये ट्रीज के सीड्स को, मतलब ऐसे बीजों को उठाती है और उनको एक जगह से दूसरे जगह पर लाती है। और इस तरह से, अ, फिर जब एक सि-, अम, सिचुएशन आता है तो वो बीज जमते हैं, उगते हैं ग्राउंड में स्प्रिंग सीजन में, है ना। और फिर उसके बाद में क्या होता है कि जब ये सॉइल में पड़ते हैं तो इस तरह से, मतलब एक तरह, अ, पीबी शैली ने ओड, ओ सॉरी, वेस्ट विंड को डिस्ट्रॉयर के फॉर्म में दिखाया है और दूसरी तरह प्रिजर्वर के रूप में, प्रिजर्वर के रूप में दिखाया है।
है ना। मतलब सिंपल से हम कह सकते हैं कि पीबी शैली ने यानी कि पोएट ने वेस्ट विंड को एड्रेस किया है as a destroyer and as a preserver, destroyer और प्रिजर्वर दोनों सेंस में। और उनसे कहते हैं तुम सुनो तो सही मेरी बात। फिर आगे क्या होता है, ये अब यही ओड टू वेस्ट विंड को ही बताते हैं, है ना। तो कई सारे लोग ऐसा भी कहते हैं कि इस ये वेस्ट विंड को उस समय लिखे जब ये बहुत ज़्यादा परेशान थे, और वेस्ट विंड से यही कहना चाह रहे थे कि जिस तरह से जब तुम चलती हो तो बादलों को उड़ा ले जाती हो, ठीक है, और नदियों की सतह से, ओशन की सतह से एक तरह से पानी को, पानी में हलचल मचा देती हो, ठीक, और हेवन की तरफ से ऐसे चलते हो, हेवन का सेंस यहाँ स्काई के अपर मोस्ट पोर्शन से लिया जाता है। तो वैसे ये कहते हैं कि हे वेस्ट विंड, मुझे भी तुम इनके समान उड़ा ले चलो। और फिर आगे ये अगर थर्ड, हाँ फिर आगे ये क्या बात करते हैं, ये थर्ड स्टेंजा में कहते हैं कि तुम जब चलती हो ऐसा लगता है ना कि एक मॉर्निंग सॉन्ग के रूप में, मतलब इन्होंने मतलब ये देखो सिंपल सा, ये वेस्ट विंड को डिस्ट्रॉयर भी कह रहे हैं, प्रिजर्वर भी कह रहे हैं। अब थर्ड स्टेंजा में ये कह रहे हैं कि आ, तुम सॉन्ग ऑफ मॉर्निंग हो, एक तरह से दुखमयी सॉन्ग की तरह हो, ठीक। और फिर आगे ये वेस्ट विंड से फिर रिक्वेस्ट करते हैं लिसन टू हिम, उसकी बात तो सुने वो, ठीक। अब क्या सुने, तो वो कहते हैं कि वेस्ट विंड के पास बड़ी पावर होती है, इतनी ज़्यादा पावर होती है कि ये समर मेडिटेरियन सी में भी हलचल मचा देता है। जैसे समुद्र में भी पानी की हवा की वजह से तूफान वो हलचल मच जाती है ना, सो, सोते हुए समुद्र मेडिटेरियन सी को भी, जो कि समर ड्रीम्स में होता है, उसको भी उससे वहाँ से उठा देती है, ठीक है। और जब उठा देती है तो शैली आगे बताते हैं कि अपने बारे में कहते हैं कि वेस्ट विंड जैसे तुम इन लोग को मतलब उड़ा कर ले जाती हो, मैं यहाँ ज़िंदगी के कांटों में गिर गया हूँ और ज़िंदगी के कांटों में गिर गया हूँ, ये कांटे मुझे चुभ रहे हैं, ब्लीडिंग हो रही है, तो एक काम करो तुम भी मुझे उड़ा ले चलो, तुम भी मुझे यहाँ से उठा ले चलो, अपने साथ उड़ा ले चलो इन पत्तों के समान। और फिर वो आगे कहते हैं, अगर एक सिंपल वर्ड में बात किया जाए तो यहाँ पर वो वेस्ट विंड से प्रार्थना करते हैं, ठीक है। और जब प्रार्थना करते हैं तो अपने बारे में बात करते हैं, ठीक। और कहीं ना कहीं ये ये भी बात करते हैं कि जब मैं छोटा था तब मैं भी तुम्हारी तरह बहुत ज़्यादा शैतान था, ये था, है ना।
और एक तरह से यहाँ पर यही ये कहना चाहते हैं वेस्ट बेंट के थ्रू कि ये ओल्ड एरा जाए और नया एरा आए, है ना, जैसे ओल्ड जाए और न्यू आए। A new era is not far away, इनके हिसाब से एक न्यू एरा आने में बहुत ज़्यादा समय नहीं, अर्थात न्यू एरा आने ही वाला है। अब यहाँ पर नेक्स्ट पोयम है come into the garden Maud, इसको लिखा था अल्फ्रेड टेनिसन ने। First Baron Tennyson, come into the garden Maud, तो अल्फ्रेड टेनिसन ने लिखा, ये एक पोएट थे, अठारह सौ चौरासी ईस्वी में पब्लिश हुआ। अब समरी की बात करें तो पोएम है तो सिंपल सा, यहाँ पर पोएम जो है अपना और अपनी प्रेमिका मॉड के बीच लव रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पर जो है मॉड, उनकी प्रेमिका मॉड ने उससे वादा किया होता है कि वो अपने फादर के रोजेरियम मीन्स होता है गुलाब के बगीचे में रात में मिलने आएगी। लवर जो है अब उस रोजेरियम में पूरी रात प्रतीक्षा करता है, लेकिन वो नहीं आ पाती है, है ना। वो एक्चुअली होता क्या है, उसकी प्रेमिका मॉड आना तो चाहती है, लेकिन उसके घर पर उसके भाई ने एक पार्टी अरेंज कर दी थी और इसलिए उसे, उसे बोला गया था कि तुम घर पर ही रहो और आ, मतलब देखभाल करो मेहमान का, है ना। और ये पूरी रात जो है dinner, drinking, dancing, merry making means आनंदमयी चीज़ों से बीती वहाँ पर। और इधर लवर बेचारा अकेला बैठकर उस गार्डन में अपनी प्रेमिका को याद करता रहा और जो उसका प्रतीक्षा करता रहा। फिर उसके बाद क्या होता है, ये प्रेजेंट पोएम जो come into the garden Maud है, इसमें इस पोएम के थ्रू टेनिसन ने, टेनिसन ने मतलब अपनी डीप फीलिंग को अपनी प्रेमिका के प्रति, मॉड के प्रति जो भी उसकी डीप फीलिंग थी उसको रिप्रेजेंट करता है, एक्सप्रेस करता है। और टेनिसन का जन्म हुआ था अठारह सौ नौ में, मृत्यु हुई थी अठारह सौ बानवे में। ये जो पोएम है ये जो है एक लव पोएम में से बेस्ट लव पोएम है। यहाँ पर पोएट लवर के ही बारे में बताते हैं कि किस तरह से लवर ने अपनी प्रेमिका के इंतज़ार में पूरी रात गार्डन में बिता दी, और ये गार्डन जो है उसकी प्रेमिका के ही घर के पास में है, ठीक है। और ये देखो, प्रेमिका लवर को भी, प्रेमी को भी ये मालूम था कि हो सकता है कि उसकी प्रेमिका, ठीक, उससे मिल ना पाए, क्योंकि उसे मालूम था कि उसके घर पर पार्टी है और वो घर के बाकी सारे कामों में बिजी होंगी, जो मेहमान लोग आएँगे उनका उसे welcome भी करना है।
लेकिन जैसा कि प्रेमिका ने उससे वादा किया था कि वो रात में मिलने आएगी, इसलिए प्रेमी जो है पूरी रात गार्डन में ही बैठकर जो है प्रतीक्षा करता रहा कि हाँ उसे जैसे टाइम मिलेगा तो वो आएगी। फिर यहाँ पर क्या होता है, धीरे धीरे रात बीत जाती है, सुबह की ठंडी ठंडी हवाएँ चलने लगती हैं। तो अब यहाँ पर लवर जो है आसमान मतलब आसमान में जो तारे थे वो भी चमकना बंद हो जाते हैं, चूँकि सुबह होने लगता है। सूर्य की किरणें फैलना शुरू हो जाती हैं और लास्टली जो है ये कहता है, कौन? प्रेमी कहता है, प्रेमी बगीचे में फूलों से बात करता है कि हाँ ठीक है, हो सकता है कि अब ये लोग आ जाएँ, मतलब अभी भी प्रेमी मतलब होप करता है कि हो सकता है वह उसकी प्रेमिका अभी आ जाए। हाँ, इसके पहले एक चीज़ है, ये बगीचे के फूलों से बात करता है कि वो मिलने ज़रूर आएगा, फूल भी इनके साथ में बात करते हैं, ऐसा इसमें मतलब दिखाया गया है इस तरह से कि हाँ ठीक है। जैसे यहाँ देखिए, वो आगे कहता है कि मॉड जो है केवल उसकी है, वो और किसी की नहीं हो सकती है। प्रेमी कहता है कि उसकी प्रेम का मॉड केवल उसी की है, वो और किसी की नहीं हो सकता। और यहाँ तक कि ये भी कहता है कि वो उसके पैरों के नीचे कुचले जाने के लिए तैयार है, है ना, मतलब उसकी इंतज़ार में वो ज़िंदगी भर इंतज़ार कर सकता है, ठीक। और लास्टली जो है वो सोचता है कि हाँ अब तो ये डांस प्रोग्राम जो भी उसके घर पर था वो सारा ख़त्म हो गया, अब सुबह हो गई है, तो हो सकता है अब वो उससे मिलने आए, ठीक है। लेकिन क्या ये ऐसे मतलब बातें करता है और इसी दुख में ये जो है लिखता है इस पोएम को। और पोएम को अगर एंड किया जाए तो इसमें कोई डाउट नहीं है। देखिए, the present poem no doubt has an immortal ecstasy so far as love poems are concerned. मतलब सिंपल सा ये जो come into the garden Maud ये बेस्ट लव पोएम है जिसको टेनिसन ने लिखा है। अब यहाँ नेक्स्ट पोएम है डिजेक्शन एंड ओड, इसको लिखा है एस टी कॉलरिज ने। तो सबसे पहले देखो, डिजेक्शन का मतलब होता है sad and depressed state of mind. मतलब एक कोई पर्सन है जो कि सैड है और डिप्रेस्ड स्टेट में चला गया। तो यहाँ पर एस टी कॉलरिज भी सैड और डिप्रेशन के स्टेट में चले गए थे और तब इन्होंने डिजेक्शन एक ओड के फॉर्म में लिखा इसको। और डिजेक्शन का मतलब होता है, जैसे इसके सिनोनिम्स हैं depression, melancholy, sorrow, grief, sadness. Antonym की बात करें तो चीयर, हैप्पीनेस, जॉय। ओड क्या होता है? तो ode is a short lyric poem. Ode जो है एक प्रकार का शॉर्ट लिरिक पोएम होता है that praises an individual, an idea और एन इवेंट, जो कि ये प्रेज करता है एक इंडिविजुअल, है ना, एक पार्टिकुलर पर्सन की प्रेज करता है उसके आइडियाज़ को और इवेंट को ये एक्सप्रेस करने के लिए ओड का यूज किया जाता है शॉर्ट लिरिक पोएम की तरह। ठीक है, अब जैसे क्या है ओड के एग्जाम्पल की बात करें तो ode on a Grecian urn जिसको जॉन कीट्स ने लिखा, ode to the west wind जिसको पीबी शैली ने लिखा, डिजेक्शन जिसको एस टी कॉलरिज ने लिखा, ये सब ओड के एग्जाम्पल हैं। अच्छा, थ्री टाइप्स के ओड होते हैं, पिंडेरिक ओड, होरेशियो ओड और जो है इरेगुलर ओड। बात करें पोएम के बारे में तो डिजेक्शन एन ओड ये पोएम जो है एस टी कॉलरिज ने लिखा, पूरा नाम था सैमुअल टेलर कॉलरिज, 1802 ईस्वी में इसको इन्होंने लिखा। और इसको इन्होंने किसके लिए लिखा था तो सारा हचिनसन के लिए लिखा था। सारा हचिनसन एक ऐसी वुमेन थी जो कि इनकी वाइफ तो नहीं थी, लेकिन एक तरह से ये इनसे प्यार करते थे, बट इनकी शादी इनसे नहीं हो पाई थी। ये 1802 ईस्वी में पब्लिश हुआ और ओरिजिनल किस लैंग्वेज में लिखी गई है तो इंग्लिश लैंग्वेज में लिखी गई है। और दूसरा बात करें तो ये डिजेक्शन जो है उस समय लिखे इन्होंने जब ये अपने, अ, मतलब ये सारा हचिनसन की याद में बहुत ज़्यादा, अ, डिप्रेशन में चले गए थे। अच्छा, नेक्स्ट यहाँ देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, the habit deadened the poetic sensibility of the poet. मतलब उस समय ऐसे पोएट की जो पोएटिक स्किल थी एक तरह से डेड एंड स्टेज में चली गई थी, मतलब एंड हो गई थी, इनको समझ में नहीं आ रहा था ये करें क्या। ठीक, और जो है सारा हचिनसन 1799 में इसके कांटेक्ट में आई थी और उसी समय से एस टी कॉलरिज को सारा हचिनसन से एक पैशनेटली लव होने हो गया था, लेकिन ये प्यार नहीं हो पाया, वो शादी नहीं कर पाए क्योंकि सारा हचिनसन ऑलरेडी जो है शादीशुदा लड़की थी। ठीक है, और इस ओड को जो है बहुत ज़्यादा पैथेटिक कंडीशन में लिखा गया है, एक दुखमयी कंडीशन में लिखा गया है, है ना। और ये किसको एड्रेस है तो इसको एड्रेस है ये किसको है भाई, सारा हचिनसन को, बाद में विलियम को भी एड्रेस हुआ, विलियम वर्ड्सवर्थ को भी कहीं ना कहीं ये चीज़ एड्रेस है। और लास्ट बात करते हैं, ये come into the garden Maud जो है ये 1817 ईस्वी में सिबेलाइन लीव्स में पब्लिश हुआ, है ना।
और पहले जब पब्लिश हुआ था तो यहाँ सारा हचिनसन नेम यूज़ किया गया था, लेकिन बाद में सारा हचिनसन के प्लेस पर लेडी का यूज़ किया था। अठारह सौ सत्रह वैसे शुरुआत अगर फर्स्टली पब्लिश कब हुआ तो 1802 ईस्वी में पब्लिश हुआ। क्लियर? अब देखिए नेक्स्ट एक एस्से है 3rd paper में, हीरोज एंड हीरो वर्शिप। इसका जो है तीसरा लेक्चर है the hero as a poet. Syllabus में यही है the hero as a poet, इसको लिखा था थॉमस कार्लाइल ने लिखा है, थॉमस कार्लाइल। अब हीरोज और हीरो वर्शिप ये जो है सीरीज ऑफ 6 लेक्चर है, है ना। हीरोज एंड हीरो वर्शिप ये क्या है, सीरीज ऑफ 6 लेक्चर का सीरीज है और 1837 से 1840 ईस्वी के बीच में इसको लिखा गया था। फिर इसके, अ, 6 लेक्चर कौन-कौन से हैं, तो हीरो एज अ पोएट है, हीरो एज अ डिवाइनिटी है, और तीसरा है हीरो, सॉरी पहला है the hero as a divinity, दूसरा है the hero as a prophet, और तीसरा है the hero as a poet, और इसके बाद में चौथा है the hero as a priest, और पांचवा है the hero as a man of letters, और छठा है the hero as a king. ये छह लेक्चर जो हैं, इन सब लेक्चर को एक बुक फॉर्म में, इन 6 लेक्चर को एक बुक फॉर्म में 1841 ईस्वी में पब्लिश किया गया। और लिखा कब गया, 1837 से 1840 ईस्वी के बीच में लिखा गया। अब जैसे देखो हीरो एज अ डिवाइनिटी में डिवाइनली इंस्पायर हुए थे, ठीक, पिलग्रिम्स प्रोग्रेस ये इसका अच्छा एग्जाम्पल है। हीरो एज अ प्रॉफिट में मोहम्मद और खदीजा, खदीजा को, अ, दिखाया गया है, इनकी सिंसियरिटी को, इनको एक ट्रू पर्सन के रूप में। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, तो यहाँ पर देखो hero as a poet, hero as a poet में ये बहुत ज़्यादा एंथुसियास्टिक है, और हीरो एज अ पोएट में इन्होंने दो पोएट को का एग्जाम्पल लिया है, दांते और शेक्सपियर, शेक्सपियर को, है ना। दांते को माना जाता है इनर लाइफ ऑफ यूरोप, मतलब दांते जो हैं यूरोप के इनर लाइफ को रिप्रेजेंट करते हैं, और शेक्सपियर जो हैं यूरोप के आउटर लाइफ को रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए इनको hero as a poet regard किया जाता है। मतलब ये ऐसे नहीं करते हैं कि ये बहुत अच्छे वर्क लिखते थे, बल्कि इसलिए करते हैं कि इनके लाइफ में बहुत सारी क्राइसिस थी, इसके बावजूद भी इन्होंने इत-, इतना अच्छा वर्क लिखा, इसलिए दांते और शेक्सपियर को ये Thomas Carlyle as a hero represent करते हैं। अब ये एस्से जो है, अ, 6 लेक्चर के ग्रुप में से एक है, मतलब तीसरे नंबर का जो है एस्से है।
है ना। 1840 ईस्वी में ये पब्लिश हुआ था, सैंतीस से चालीस के बीच में इसे दिया ही गया था। दांते और शेक्सपियर एग्जाम्पल लिए हैं, है ना। कार्लाइल जो है पोएट को एज ए हीरो मानते हैं कि पोएट भी एक हीरो होते हैं। आ, फिर इसके बाद में शेक्सपियर एज अ हीरो, यहाँ पर शेक्सपियर की बात करें तो शेक्सपियर को देखो, यहाँ पर एक बहुत लाइन इंपॉर्टेंट है कि होमर वाज टू ग्रीस, मतलब होमर ग्रीस को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक। Dante to middle age, middle age के रिप्रेजेंटेटिव यानी कि मिडिल दांते हैं, और शेक्सपियर मॉडर्न एज, मतलब शेक्सपियर की जितनी भी वर्क वगैरह होते थे ये सब मॉडर्न एज को प्रभावित किए हैं, है ना। मॉडर्न एज के राइटर को इन सबको जो है इन्होंने किया है, ठीक। फिर इसके बाद में दांते एज आ हीरो, तो दांते को डिवाइन, दांते की एक फेमस वर्क है डिवाइन ऑफ कॉमेडी है, है ना। तो उस डिवाइन ऑफ कॉमेडी जो है वो मैन के नेचर के बारे में बताता है कि किस तरह से उनको हीरोइक गिफ्ट्स के रूप में भगवान ने क्या-क्या शक्ति दी है, ठीक। बाकी आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें। दांते की एक बेलबेड थी, प्रेमिका थी जिसका नाम बेट्राइस था, ये उनसे बहुत ज़्यादा प्यार करते थे, लेकिन शादी नहीं हो पाई। और ये इनके साथ इनकी लाइफ में बहुत ज़्यादा क्राइसिस आए, लेकिन उसके बावजूद भी इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे वर्क लिखे, है ना। अच्छा, यहाँ बात कर लेते हैं कि हीरो और हीरो वर्शिप क्या होता है, चूँकि नाम ही है हीरोज एंड हीरो वर्शिप। तो hero a person noted for courage acts और नोबेलिटी ऑफ कैरेक्टर, एक ऐसा पर्सन जो कि साहसी कामों के लिए जाना जाता है वो हीरो कहलाता है। और हीरो वर्शिप का मतलब वो ये होता है excessive admiration for someone and a belief, मतलब किसी चीज़ के लिए या किसी बिलीफ के प्रति एक्सेसिव एडमायरेशन जो होता है हीरो वर्शिप होता है, है ना। तो हीरो का मतलब होता है आ पर्सन, एक ऐसा इंसान जो जिनको उनके अच्छे कामों के लिए, उनके नोबिलिटी कैरेक्टर के लिए जाना जाता है। और हीरो वर्शिप का मतलब होता है कि किसी के द्वारा किए गए काम के को लेकर या किसी विश्वास को लेकर बहुत ज़्यादा एक ग्रे एक्सेसिव एडमायरेशन करना हीरो वर्शिप होता है। अब यहाँ पर देखिए एक पोएम है द स्कॉलर जिप्सी. तो द स्कॉलर जिप्सी को मैथ्यू आर्नोल्ड ने लिखा है। तो द स्कॉलर जिप्सी ये सेवनटीन्थ सेंचुरी ऑक्सफोर्ड स्टोरी पर बेस्ड है, और जिसमें मतलब द स्कॉलर जिप्सी जो है जोसेफ ग्लैंडविल की द वैनिटी ऑफ डॉगमेटाइजिंग से लिया गया है, है ना। तो ये इम्पोर्टेंट है। द स्कॉलर जिप्सी जो है मैथ्यू आर्नोल्ड ने इसको लिखा था, और ये सेवनटीन्थ सेंचुरी ऑक्सफोर्ड स्टोरी की कहानी है, ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट के ऑक्सफोर्ड स्कॉलर्स की कहानी है और ये किसमें मिलता है? तो जोसेफ ग्लैंडविल की the vanity of डोगमेट डोगमेटाइजिंग से लिया गया। इसको पब्लिश हुआ था अठारह सौ तिरपन ईस्वी को और इसका जेनरा है एलजी ट्रॉपिकल पोएम है। आर्नोल्ड जो है इस पोएम के थ्रू ग्लैंडविल की इस पोएम के थ्रू ये बताते हैं कि एक scholar Oxford student Oxford scholar है जो कि जिप्सीज के बैंड को ज्वाइन कर लेता है ताकि वो उनके ट्रेड के सीक्रेट्स को जान सके। ठीक, और जिप्सीज के पास अपना खुद का जैसे ट्रेडिशनल होता है तो इन सारी चीज़ों को वो सीखना चाहता है, इसलिए उनके बैंड को ज्वाइन कर लेता है। ठीक, अब जब क्या होता है, when he had learned everything that the gypsies could teach him, मतलब ये, ये सोच कर जाता है कि जब वो सारी चीज़ें सीख जाएगा जो भी जिप्सीज उसे सिखाएँगे, जिप्सीज के साथ रहते हुए जब वो सारी चीज़ें सीख जाएगा तब ही वुड लीव देम, तब वो उनको छोड़ देगा, and give an account of these secrets to the world, और जो भी उनको सीक्रेट मिलेगा इस सीक्रेट को वर्ल्ड के सामने रखेगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट पोएम है द लास्ट राइड टुगेदर। तो देखिए the last ride together Robert Browning ने लिखा है और इसको पब्लिश करवाया गया पहली बार 1855 ईस्वी को। अब रॉबर्ट ब्राउनिंग के एक कलेक्शन थी मेन एंड वीमेन, तो मेन एंड वीमेन के कलेक्शन में 1855 में इन्होंने अपनी poem the last ride together को पब्लिश करवाया। ठीक है, और ये जो, अ, ये जो क्या ये जो मेन एंड वीमेन कलेक्शन है ये इसमें 51 पोएम्स हैं, मतलब 51 पोएम्स से ये कंप्राइज हुआ है। ठीक, और इन्होंने इस पोएम को तब लिखा द लास्ट राइड टुगेदर को, या मेन एंड वीमेन की कलेक्शन में इस द लास्ट राइड टुगेदर को तब पब्लिश करवाया जब इनकी पहली वाइफ एलिजाबेथ बैरेट की डेथ हो गई थी, और ये जो है अपनी प्रेमिका की याद में लिखी हैं इस चीज़ को। ठीक, और ये जो है विक्टोरियन एरा से रिलेटेड हैं। जैसे अगर पूछा जाए रॉबर्ट ब्राउनिंग का कौन से पोएट हैं, तो विक्टोरियन पोएट हैं, तो कहीं ना कहीं विक्टोरियन एरा से रिलेटेड ये लास्ट राइड टुगेदर भी है। ये जो द लास्ट राइड टुगेदर की अगर बात करें मेन थीम क्या है, तो इसकी थीम जो है लव एंड लॉस है। क्योंकि यहाँ एक लव जो है अपने प्यार में रिजेक्ट हुआ है और इस तरह से अपनी वो प्रेमिका से कुछ अंतिम इच्छा जताता है कि आ, क्या हम एक बार लास्ट राइड कर सकते हैं।
और मोनोलॉग टाइप है, यहाँ पर रॉबर्ट ब्राउनिंग, मतलब रॉबर्ट ब्राउनिंग ही बोलते हैं, मतलब लवर ही बोलते हैं, उसकी प्रेमिका कुछ नहीं बोलती है। ये मांगते हैं लेकिन प्रेमिका जो हो उसको क्या परमिशन दे देती है, वो कहती है ठीक है, हाँ ठीक है, मैं लास्ट राइड टुगेदर तुम्हारे साथ कर सकती हूँ। और इस पर इस पोएट को लगता है कि जैसे उसे मानो जन्नत की सारी खुशियाँ मिल गई हों, है ना। और इसी के साथ में आगे चलकर वो कंपेयर भी करने लगता है कि जो म्यूजिशियन लोग होते हैं वो अपनी पूरी ज़िंदगी आर्ट को दे देते हैं, लेकिन मिलता क्या है, केवल प्रेज मिलता है, केवल प्रशंसा मिलता है, है ना। स्टेटमैन, स्टेट्समैन जो होते हैं वो अपने देश के लिए सेवा करते हैं और लास्ट में जो है मर जाते हैं, तो उनको श्रद्धा, श्रद्धांजलि मिलती है, इससे ज़्यादा और क्या मिलता है। स्कल्पचर के बारे में कहते हैं कि स्कल्पचर एक सुंदर सुंदर मूर्तियाँ बनाता है, है ना, लेकिन ये मूर्तियों से क्या रियल ब्यूटी मिलती है? नहीं मिलती है। तो मतलब इस तरह से ये हर चीज़ को इन्फीरियर साबित किए हैं और अपने प्यार को इस तरह से जो ला, लास्ट राइड के लिए इनकी प्रेमिका हाँ कर देती है, इसको ये जन्नत से भी बड़ा मानते हैं। मतलब बहुत कहते हैं कि हम बहुत धन्य हैं कि कम से कम वो मुझसे चलो प्यार करती नहीं तो कम से कम मुझसे नफ़रत भी तो नहीं करती है। और द लास्ट राइड टुगेदर, अंतिम यात्रा हम लोग करेंगे, हो सकता है कि यही मतलब वो पूरी बार चलती रहे, मतलब पूरे समय चलती रहे, या हो सकता है कि वो मान जाए, हो सकता है, मतलब यही सब ये होप, होप के साथ में होपफुल हैं, ठीक, इस चीज़ को यहाँ पर लिया गया है सिंपल सा। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट ये फिक्शन है, नॉवेल है, टेस ऑफ the डर्बरविल्स। इसको लिखा है थॉमस हार्डी ने लिखा है और ये पब्लिश कब हुआ, अठारह सौ इक्यानबे ईस्वी में पब्लिश हुआ। इसका जेनरा जो है नॉवेल है, सोशल नॉवेल में सोशल नॉवेल है। किस लैंग्वेज में लिखा गया है, तो इसको लिखा गया है इंग्लिश लैंग्वेज में। अच्छा, टेस के बारे में अगर थोड़ी सी बात करें तो टेस जो है एक इनोसेंट और अट्रैक्टिव गर्ल है, 15 ईयर की है। इसको शुरुआत में एलिक डर्बरविल के द्वारा सेड्यूस किया जाता है और उसके बाद में एक बच्चा पैदा करती होता है इसको, जिसका नाम ये रखती है स्वारो। स्वारो बाद में छोटे ही स्टेज में, इन्फेंसी ही स्टेज में मर जाती, मर जाती है और जो है फिर इसके बाद में ये डेयरी मेड के रूप में काम करने लगती है और फाइनली ये एंजल क्लेयर से मिलती है और उनसे शादी करती है। लेकिन शादी के बाद एंजल क्लेयर इसको छोड़ देता है जब ये टेस अपने पास्ट के बारे में एलिक के द्वारा सिडक्शन के बारे में बताती है। वेडिंग नाइट को ही छोड़कर ये चला जाता है या छोड़ देता है उसे। और अब देखिए टेस ऑफ the डर्बरविल्स का जो अनदर नेम है वो है a pure woman faithfully presented, a pure woman faithfully presented. ये जो टेस डर्बेफील्ड है ये 16 ईयर की, सॉरी मैंने 15 ईयर, सॉरी सॉरी 15 ईयर की तो पामेला थी, ये टेस जो है 16 ईयर की गर्ल है जो कि जॉन डर्बेफील्ड एक पैडलर का काम करते हैं, फेरी वाले का काम करते हैं। तो जॉन डर्बेफील्ड की बेटी होती है टेस, जो कि 16 साल की है, ठीक। और इसकी टेस की माँ कौन होती है? जॉन होती है। और इसमें कितने, इसमें कितने पेज हैं? तो इसमें 592 पेज हैं। अब देखिए नॉवेल बड़ा ही होता है, लॉन्ग होता है, तो इसमें 592, पाँच सौ बानबे पेज हैं। इसकी सेटिंग कहाँ रखी गई? तो इसकी सेटिंग रखी गई थॉमस हार्डीज वेसेक्स एटीन सेवेंटीज। फिर इसके बाद नेक्स्ट देखिए यहाँ पर करेक्टर कौन है? तो करेक्टर एक तो टेस डर्बेफील्ड हैं जो कि नॉवेल की प्रोटागोनिस्ट हैं। एंजल क्लेयर है जो कि टेस से तब मिलता है जब वो मिल्क मैड में काम कर रही होती है। मिल्क मैड कौन से मिल्क, कौन से डेयरी फॉर्म में वो टाल, टाल बोथवेज डेयरी फॉर्म में मिल्क मैड के रूप में काम कर रही होती है। तब एंजल क्लेयर टेस से मिलता है और दोनों को प्यार हो जाता है, अल्टीमेटली शादी करते हैं, लेकिन एंजल क्लेयर छोड़ देता है इनको। एलेक डर्बरविल ये हैंडसम और amoral son of wealthy merchant named Simon Stokes, seducer of Tess, मतलब एलेक डर्बरविल्स जो होता है ये टेस को सीड्यूस करता है। मिस्टर जॉन डर्बरफील्ड ये टेस के पापा होते हैं, मार्लोट में एक पैडलर का काम करते हैं, पैडलर मीन्स हैगलर यानी कि फेरी वाले का काम करते हैं। और मिसेज जॉन डर्बेफील्ड ये टेस की माँ है और मिसेज डर्बरविल ये एलिक की मदर है, है ना, ब्लाइंड है और ये अक्सर बीमार रहती है, ठीक। नेक्स्ट कौन से करेक्टर हैं? तो नेक्स्ट करेक्टर हैं Marian is Wyatt and Retty Priddle. तो ये मरियम, मरियन is white और रेटी प्रिडल ये सब टेस की दोस्त हैं जो कि टाल हुए थे डेयरी फॉर्म में मिल्क मेड के रूप में काम करती हैं। और फिर रिब्रेंड क्लेयर हैं, एंजल क्लेयर के फादर, फिर मिसेज क्लेयर हैं, एंजल क्लेयर की माँ, रिब्रेंड फेलिक्स क्लेयर हैं, एंजल का भाई है, एंजल क्लेयर का भाई है जो कि एक विलेज क्यूरेट है। और एक, अ, कट वेल्ट हैं, एंजल क्लेयर का भाई जो कि एक क्लासिकल स्कॉलर है, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में डीन है। और एलिजा लुइजा डर्बेफील्ड, तो एलिजा लूसा, लूसी, एलिजा लूसा ये टेस की छोटी बहन है जिससे लास्ट में जब टेस को फांसी हो जाती है तो ये वचन दी होती है, वचन ली होती है एंजल से कि मेरे मरने के बाद तुम, अ, लिजा लू से शादी कर लेना। तो इसलिए जो है टेस के मरने के बाद में एंजल लिजा लू से शादी करता है। सौरो जो होता है टेस का बेटा होता है।
जो कि एलिक से प्राप्त हुआ होता है और ये इन्फेंसी स्टेज में ही मर जाता है। फिर मर्सी चैंट मर्सी चैंट जो है ये रिब्रेंट क्लेयर के दोस्त की डाटर होती है, है ना। Mister Clare hopes Angel will marry Mercy. और मिस्टर क्लेयर मतलब ये सोचते हैं इनके पापा ने एंजल क्लेयर के लिए मर्सी चैंट से शादी तय कर रखी थी, लेकिन एंजल क्लेयर ने टेस से शादी किया, इसलिए मर्सी चैंट की शादी जो है एंजल क्लेयर के भाई कथबर्ट से करवा दिया जाता है। अब देखिए सेंस एंड सेंसिबिलिटी ये एक दूसरा नॉवेल है जिसको जेन आस्टेन ने लिखा है। तो सेंस एंड सेंसिबिलिटी एक ऐसा नॉवेल है जिसको जेन आस्टेन ने 1790 ईस्वी में मतलब लिखा है और उस समय रोमांटिसिज्म का टाइम चल रहा था। 1811 में ये पब्लिश हुआ था और नॉवेल ऑफ मैनर से इंग्लैंड में हुआ था और ये एपिस्टोलरी नॉवेल है। एपिस्टोलरी नॉवेल का मतलब लेटर्स के थ्रू जो लिखा जाता है। और इसमें कौन-कौन से कैरेक्टर हैं तो एलिनोर डैशवुड हैं जो कि elder daughter of Mister and Mrs Henry Dashwood की हैं। और ये जैसे देखो एलिनोर डैशवुड सेंस को रिप्रेजेंट करती हैं, 19 इयर्स की ओल्ड हैं, 19 साल हैं एज है। मैरियन डैशवुड ये दूसरी डॉटर है मिस्टर और मिसेज हेनरी डैशवुड की, और मैरियन डैशवुड सेंसिबिलिटी को रिप्रेजेंट करती है, सोलह या साढ़े सोलह साल की, सोलह साल की है ये। मार्गेरेट डैशवुड ये मिस्टर और मिसेज हेनरी डैशवुड की सबसे छोटी बेटी है जो कि तेरह साल की है। जॉन डैशवुड ये हेनरी डैशवुड का लड़का है और हेनरी की पहली वाइफ से जो हुआ था। फैनी डैशवुड ये जॉन डैशवुड की वाइफ है। एडवर्ड फेरार्स ये जो है फैनी डैशवुड का एल्डर ब्रदर है। एडवर्ड फेरार्स एक ही नाम है, अलग-अलग नहीं है। जॉन बिलोबी ये जो है आ, एक तरह से ये फिलेंडरिंग नेफ्यू है, है ना। जॉन बिलोबी को प्यार हो जाता है किससे, एलिनोर से हो जाता है, नहीं मैरी मरी मैरियन से होता है, सॉरी सॉरी दूसरी बेटी से होता है, मैरियन से होता है। फिर एडवर्ड फेरार्स ये तो हैं ही, और सर जॉन मिडल्टन ये मिस्टर डैश मिसेज डैशवुड के दूर के रिश्तेदार होते हैं, है ना। और सर जॉन मिडल्टन ही इनकी हेल्प करते हैं इनको शेल्टर देने में। फिर lady Middleton so, sir John Middleton की वाइफ हैं। फिर कर्नल ब्रैंडन जो कि सर जॉन मिडल्टन के दोस्त हैं, पैंतीस साल एज है, और कर्नल ब्रैंडन को मैरियन जो कि छोटी वाली सिस्टर थी मैरियन कर्नल ब्रेंडन को मैरियन से प्यार हो जाता है पहली ही नज़र में। लूसी स्टीले थे, ये एक मिसेज जेनिंग्स की रिलेशन में आती है, मतलब उसकी रिश्तेदार थी लूसी स्टीले। और मिसेज जेनिंग्स कौन थी? लेडी मिडल्टन की माँ थी, है ना, और चार्लोट पामर की माँ थी। मतलब लेडी मिडल्टन और चार्लोट पामर दोनों की माँ मिसेज जेनिंग्स थी। चार्लोट पामर ये कौन थी? मिसेज जेनिंग्स की माँ थी और जो है लेडी मिडल्टन की यंगर सिस्टर है। थॉमस पामर कौन है? तो चार्लोट पामर के हस्बैंड हैं। Mrs Ferrars Fanny Dashwood, Mrs Ferrars Fanny Dashwood की माँ है। फैनी एडवर्ड और रॉबर्ट फेरार्स की माँ है। अब देखिए फैनी डैशवुड, इनके दो भाई थे, एडवर्ड डैशवुड और रॉबर्ट डैशवुड। लास्ट में रॉबर्ट डैशवुड के साथ में ये लूसी भाग जाती है। और another character Annie Nancy Steele, mister Harris, Miss Sophia Grey, Miss Morton और मिस्टर प्रॉड, मिसेज स्मिथ, ये सब हैं। अब देखिए टिंटर्न अवे, तो टिंटर्न अवे का फुल टाइटल नेम क्या है? Line composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the books, sorry revisiting the banks of the river Wye during a tour. तो पहले ये देखो टिंटर्न अवे को किसने लिखा, तो टिंटर्न अवे को विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा। और इसका जो है दूसरा नाम यानी कि अनदर टाइटल नेम क्या है? लाइंस का आल सॉरी आ लाइन कंपोज्ड या lines composed a few miles above Tintern Abbey on revisiting the banks of the river Wye during a tour. First publish हुआ सत्रह सौ अट्ठानबे, सेवनटीन नाइन्टी एट के लिरिकल बैलेड्स में इसको फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया। Wordsworth visited first time Tintern Abbey in 1793 with his sister Dorothy. Wordsworth जो है पहली बार टिंटर्न अवे अपनी बहन डोरोथी के साथ सत्रह सौ तिरानबे ईस्वी में इसको विजिट किया। His sister and he were filled with great joy, rocks, hills, woods fascinated him. इनकी सिस्टर और ये जो हैं ग्रेट जॉय, रॉक्स, हिल्स और वुड से फैसिनेट थे। Five years later they again visited the river Wye with his sister Dorothy. और ये पाँच साल के बाद फिर से अपनी बहन डोरोथी के साथ सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में, तेरह जुलाई सत्रह सौ अट्ठानबे ईस्वी में यहाँ पर आए थे। क्लियर। और जहाँ पर अब ये आए थे तो इस बार इनको जो है बड़ा चेंज नज़र आ रहा है। विलियम वर्ड्सवर्थ का जो नेचर के प्रति एटीट्यूड था वो सब चेंज हो गया है और उन्होंने इस पोएम को लिख दिया, जिस पोएम का पूरा नाम है lines composed a few miles above Tintern Abbey on the banks of the on revisiting the banks of the river Wye during a tour. Wye river है। It is a poem of self disclosures. देखिए सेल्फ डिस्क्लोजर्स वाली पोएम है। इसमें पोएट जो है नेचर के प्रति इसकी फीलिंग्स में आई हुई एटीट्यूड के बारे में बात करता है, बताता है कि जब पहली बार आए थे तब नेचर को देखने का अलग ही मज़ा था, लेकिन अब जो है ये थोड़ी सी चीज़ें उतना अच्छी, मतलब उतना अच्छा नहीं लग रहा है जितना पहली बार, है ना। ये चीज़ें आपको देखिए यहाँ रेफरेंस कॉन्टेक्स्ट मैंने अपने हिसाब से एक लिखा है। Five years have have passed, five summers with the lengths of the long winters, and again I hear these waters rolling from mountain springs with a soft inland murmur once again. Reference में लिखेंगे these are the opening lines of Wordsworth famous poem Tintern Abbey. That's full title is Lines Composed a Few Miles Above Tintern Abbey on Revisiting the Banks of the River Wye during a Tour. That is published in Lyrical Ballads in 1798. ये भी आप ऐड कर सकते हैं। कॉन्टेक्स्ट में full five years have passed since the poet paid the first visit to the Tintern Abbey. He is standing on the banks of the river and again hearing the sound of the water coming down from the mountain springs. Its murmuring sound is very fascinating. The river is a few miles above Tintern. Explanation में आप खुद ही लिख सकते हैं या एक बार मैं बता, चलो मैं एक बार ऐसे पढ़ देता हूँ। He revisited the place on July 13, 1798 for the second time. It is composed after leaving Tintern. Not a line of it was altered and not only part of it written down till I, I hear, I heard British, sorry, Bristol write, क्या क्या लिखा है, writes the back down till I heard, write the poet.